Good morning everyone. Your next topic is evaluation of Fourier coefficient. हमने लास्ट लेक्चर में फोरियर थ्योरम के बारे में पढ़ा था। फोरियर थ्योरम होती क्या है, कैसे उसको डिफाइन करते हो, कंडीशन क्या है कि आपके पास जो फोरियर फंक्शन है, फोरियर कॉम्प्लेक्स जो सॉल्यूशन होगा with the help of Fourier वो कहाँ कहाँ पे मिलेगा, उसकी तीन कंडीशन हमने डिफाइन की थी अलग अलग। ठीक है, अब हमारे पास जैसे इसमें हमने बोला था A naught, A one, A two, A three, B one, B one, B two, B three, B N so on, ये क्या मेरे पास Fourier coefficient थे। तो अब हमें वही देखना है कि Fourier coefficient की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे हम। ठीक है, ये बोले evaluation of Fourier coefficient function sine, ये बोला मेरे पास साइन एक्स है जो कोस एक्स है, दोनों का पीरियोडिक फंक्शन हमें पता है टू पाई होगा। टू पाई पे दोनों क्या आएंगे, सेम वैल्यू को रिपीट करेंगे। Same of true for sine, ये बोला मेरे पास क्या होगा, दोनों साइन और कोसाइन के लिए ट्रू होगा कि मेरे पास क्या होगा, अगर मैं लिखूँ sine n x plus two pi is equal to sine n n x value देगा। अगर मैं लिखूँ cos n x plus two pi is equal to cos n x value देगा, तो मेरे पास टू पाई इसका मतलब क्या होगा, इसका टाइम पीरियड हो गया। तो अगर हमारे पास ये इसका टाइम पीरियड है तो हम इसको अलग अलग फॉर्म में डिफाइन करके हमें क्या करना है, कोफिशिएंट की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ये बोले जो मेरे पास एफ एक्स फंक्शन है वो एक इनफाइनाइट सीरीज की फॉर्म में डिफाइन किया था हमने, और उसका टाइम पीरियड हम लेके चल पड़ते हैं मेरे पास क्या टू पाई, क्योंकि साइन और कोसाइन इंक्लूड थे ना उसके अंदर। तो ये बोल रहे हैं जब हम इसको सोल्व करेंगे इक्वेशन को, इसके वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे, तो हम इंटरवल लेंगे इंटीग्रल का माइनस पाई से पाई। और से माइनस पाई से पाई मेरे पास क्या होगा, upper minus lower two pi मिल जाएगा मेरे पास। अब हमें इसके ये जो कोफिशिएंट है वो फाइंड आउट करने हैं साइन और कोसाइन की ऑर्थोगोनलिटी जो प्रॉपर्टी है उसको अप्लाई करके। ये आपने पहले भी पढ़ा होगा साइन और कोसाइन की ऑर्थोगोनलिटी कंडीशन। ये बोला अगर इंटरवल माइनस पाई से पाई है तो साइन एम एक्स और कोस एन एक्स हमेशा क्या होगा, जीरो वैल्यू देगा, सारे इंटीग्रल वैल्यू मतलब जितनी भी वैल्यू सब पे जीरो वैल्यू देगा। तो इसको चलो प्रूव करते हैं। अगर इसने ऑर्थो, ये वैसे ऑर्थोगोनलिटी कंडीशन है, अब हमें इसको प्रूव करना है इसका इंटीग्रल। अब मेरे पास क्या करूँ, मैं इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दूँ, इंटीग्रेशन तो सबको आता है ना, टू से मल्टीप्लाई कर दो, टू से डिवाइड कर दो। तो जब टू से मल्टीप्लाई करूँगी तो ये फॉर्मूला किसका बनेगा, two sine A cos B का। और two sine A cos B का फॉर्मूला आपने मैथ में पढ़ा होगा, तो मेरे पास किसके इक्वल होगा, sine A plus B plus sine A minus B. तो हमने क्या कर दिया, यहाँ पे यही फॉर्मूला अप्लाई कर दिया, वन बाई टू नीचे, और मेरे पास क्या आ जाएगा, sine A plus B plus sine A minus B. अब मेरे पास ये प्लस की फॉर्म में आ गया तो इजीली इंटीग्रेशन कर सकते हैं। इंटीग्रेशन किसके इक्वल होगा, साइन एक्स डिवाइड बाई उसके एंगल का। तो साइन का इंटीग्रेशन क्या होगा, कोस माइनस कोस होगा इंटीग्रेशन, तो क्या हो जाएगा cos m x, cos m plus n x divide by क्या आ जाएगा, उसके एंगल का डिफरेंशिएशन, तो क्या आ गया आपके पास एम प्लस एन। प्लस में ऐसे इस एंगल का करेंगे मेरे पास क्या आ जाएगा, cos m minus n x divide by उसके एंगल का करोगे डिफरेंशिएशन तो मेरे पास क्या आ जाएगा एम माइनस एन। और लिमिट कहाँ से कहाँ तक है, माइनस पाई से पाई।
अब मेरे पास साइन का हमें पता था कोस माइनस ऑफ कोस होता है इंटीग्रेशन, तो माइनस क्या आ गया, बाहर आ गया आपका वन बाई एम कोस। आप लिमिट अप्लाई करोगे, upper limit minus lower limit, upper limit में क्या आ जाएगा cos m plus n into pi minus lower limit में क्या आ जाएगा cos m plus n into minus pi. Same इस टर्म में भी मेरे पास क्या करेंगे, अपर लिमिट और लोअर लिमिट अप्लाई कर देंगे। तो जैसे हम इनकी वैल्यू को पुट करेंगे तो मेरे पास कोस पाई की वैल्यू कितनी होगी, minus one. Cos minus pi की cos minus theta is equal to cos theta होता है, सबको पता है। यहाँ पे वैल्यू क्या होगी, माइनस वन, माइनस वन और प्लस वन जीरो, यहाँ पे भी माइनस वन और प्लस वन जीरो, तो मेरे पास ये इंटीग्रल किसके इक्वल आ जाएगा, जीरो के। अब सेकंड कंडीशन ये बोला अगर मेरे पास माइनस पाई से पाई है और दोनों कौन से फंक्शन है, साइन फंक्शन है, तो मेरे पास वैल्यू क्या आएगी, pi is equal to del m n, लेकिन कंडीशन है एम जीरो नहीं होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। और जो मेरे पास ये डेल है ये मेरे पास क्रोनेकर डेल्टा होता है, इसमें क्या होगा मेरे पास अगर एम और एन इक्वल है तो हमेशा वन वैल्यू देता है, अगर एम और एन इक्वल नहीं है तो हमेशा जीरो वैल्यू देता है, ठीक है। मतलब डायरेक्ट इसका इंटीग्रेशन कर सकते हैं, डायरेक्ट वैल्यू। अगर मेरे पास ये एम और एन इक्वल है तो मेरे पास हमेशा इस साइड जीरो वैल्यू मिलेगी, लेकिन अगर मेरे पास एम और एन मेरे पास सॉरी एम और एन इक्वल हैं तो मेरे पास वन वैल्यू मिलेगी, मतलब क्या बचेगा यहाँ पे, पाई बचेगा। अगर मेरे पास not equal है तो हमेशा क्या बचेगा, जीरो बचेगा, ठीक है। ये इसकी कंडीशन है। या फिर हम डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हैं कि मेरे पास one, sorry wait, del m n is equal to one, m equal to n, zero, m not equal to n, ये कंडीशन आपकी क्रोनेकर डेल्टा की, ठीक है। अब हमें ये इंटीग्रेशन सोल्व करना है तो सेम वही फॉलो करेंगे, लेकिन मेरे पास प्रूफ किसके लिए करें, m not equal to n के लिए। तो हम कंसिडर कर लेते हैं m not equal to n के लिए, तो हमने बोला जीरो आना चाहिए ना, तो मेरे पास सोल्व करने पे जीरो ही आना चाहिए। यहाँ पे भी सेम वही टू से मल्टीप्लाई करोगे, टू से डिवाइड करोगे तो मेरे पास फॉर्मूला किसका बना, sine A cos two sine A sine B का। तो मेरे पास two sine A sine B किसके इक्वल होगा, cos A minus B minus cos A plus B. तो वही यहाँ पे हमने फॉर्मूला अप्लाई कर दिया। मेरे पास ये फॉर्मूले होते हैं ना, two sine A sine B का, two cos A cos B का, two sine A cos B का, two cos A sine B का। तो वही चार फॉर्मूले यहाँ पे यूज होंगे आपके, जो मैथमेटिक्स में आपने पढ़े होंगे। तो मेरे पास ये किसके इक्वल हो जाएगा, cos A minus B minus cos A plus B. वही सेम हमने जैसे इसका इंटीग्रेशन किया, सेम इसका क्या कर दोगे इंटीग्रेशन, वही हम लिमिट अप्लाई करेंगे। अब हमें पता है साइन पाई हो या फिर साइन माइनस पाई हो, हमेशा वैल्यू जीरो ही देगा। तो मेरे पास ये किसके इक्वल आ जाएगा आपका, जीरो के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट इंटीग्रल है मेरे पास कौन सा, अब यही कंडीशन ले रखी है मेरे पास एम और एन not equal to क्या आपके पास जीरो है।
मतलब एम और एन इक्वल है लेकिन जीरो के इक्वल नहीं है, बस ये कंडीशन है। अब एन और एन इक्वल है तो मेरे पास वैल्यू क्या देनी चाहिए, पाई देनी चाहिए। क्रोनेकर डेल्टा के कंडीशन के अकॉर्डिंग यही बोला था ना, अगर इक्वल है तो वन देगा, तो वन इसकी डेल एम एन की वैल्यू वन होगी तो सिर्फ क्या बचेगा, पाई ना। तो करते इसको, तो मेरे पास एम और एन अगर इक्वल है तो साइन स्क्वायर एम एक्स लिख सकते हैं। साइन स्क्वायर एम एक्स किसके इक्वल होगा, one minus cos two x divide by two. अगर यहाँ पे कोस स्क्वायर एम एक्स होता है तो मेरे पास क्या आ जाता है, वन बस यहाँ पे प्लस में आ जाता है। यही फॉर्मूले पढ़े होंगे आपने इंटीग्रेशन में या फिर नॉर्मल ट्रिग्नोमेट्री में। तो मेरे पास क्या होगा इसका, अब हमें क्या करना है, डायरेक्ट इंटीग्रेशन, एक्स का सॉरी वन का इंटीग्रेशन क्या होगा आपका एक्स, और कोस का इंटीग्रेशन क्या होगा साइन, कोस का प्लस साइन होता है तो मेरे पास क्या आ जाएगा sine two m x divide by इसके एंगल का डिफरेंशिएशन टू एम। इस पर भी वही लिमिट अप्लाई करेंगे तो मेरे पास क्या हो जाएगा पाई, एक्स की जगह क्या आ गया पाई, और मेरे पास क्या आ जाएगा एक्स की जगह दूसरा क्या आ गया माइनस पाई, और साइन की जगह पुट करोगे वैल्यू क्या देगा जीरो। तो मेरे पास क्या होगा पाई प्लस पाई किसके इक्वल हो जाएगा, ये होगा ना एक्स की जगह pi minus of minus pi, upper limit minus lower limit होता है, और साइन में तो पाई पुट करेंगे तो हमेशा वैल्यू जीरो ही देगा, तो मेरे पास क्या आ जाएगा half into pi plus pi, तो मेरे पास वैल्यू क्या आ गई पाई आ गई यहाँ पे। तो वही कंडीशन, अगर मेरे पास क्या होगा एम और एन इक्वल है लेकिन जीरो के इक्वल नहीं है, एम और एन क्योंकि जीरो के इक्वल होगा तो मेरे पास ऑटोमेटिक फंक्शन ही जीरो हो गया, तो एम और एन अगर इक्वल है तो पाई वैल्यू देगा, नॉट इक्वल है तो जीरो वैल्यू देगा। नेक्स्ट हमने एक फंक्शन ले लिया कि मेरे पास कौन सा है ऑर्थोगोनलिटी कंडीशन, अब किसकी है कोस ए कोस बी की, या फिर हम बोल सकते हैं कोस एम एक्स और कोस एन एक्स। ये किसके इक्वल होगा, ये भी इसने वही सेम कंडीशन है कि मेरे पास डेल पे डिपेंड करेगा कि पाई अगर मेरे पास एम और एन इक्वल है तो मेरे पास वन वैल्यू देगा, नॉट इक्वल है तो जीरो वैल्यू देगा, ठीक है। तो इसमें वही टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड करोगे तो two cos A cos B का फॉर्मूला अप्लाई करोगे, वही किसके इक्वल हो जाएगा cos A minus B plus cos A plus B के। साइन में होता तो बीच में माइनस साइन आ जाता है यहाँ पे, ठीक है, साइन ए साइन बी का होता तो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करो, वही सेम हमें क्या करना है, इसका इंटीग्रेशन करना है, इंटीग्रेशन फॉलो करोगे वैल्यू क्या आ गई जीरो, क्योंकि हमें पता है साइन में पाई वैल्यू पुट करोगे तो हमेशा जीरो ही वैल्यू देगा, तो मेरे पास क्या आ गई जीरो। सेकंड केस लेके चलते हैं, अगर एम और एन इक्वल है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कोस स्क्वायर एम एक्स हो जाएगा ना, ये हो गया कोस स्क्वायर एम एक्स। ये फॉर्मूला हमने यही बताया था कि अगर साइन है तो बीच में माइनस आएगा, कोस है तो बीच में क्या आएगा यहाँ पे प्लस आएगा, तो मेरे पास क्या हो जाएगा इसका formula one plus cos two x divide by two. तो हमने क्या कर दिया फॉर्मूला पुट कर दिया, वैल्यू पुट कर दी। सेम वही केस है, साइन में तो वैल्यू पाई पुट करेंगे माइनस पाई पुट करेंगे जीरो ही देगा, बट यहाँ पे एक्स की जगह क्या आ जाएगा pi minus of minus pi, तो क्या हो जाएगा two pi divide by two, तो वैल्यू क्या देगा आपके पास पाई देगा। ये हमने ऑर्थो तीनों जो ऑर्थोगोनलिटी कंडीशन थी वो कर ली। अब हमें देखना है कि कोफिशिएंट, पहले हम ए नोट की फाइंड आउट करेंगे। ये बोला मेरे पास ए नोट में क्या किया हमने, इंटीग्रेशन कर दिया दोनों साइड किससे, माइनस पाई से पाई तक। जब माइनस पाई से ये बोला पाई तक इंटीग्रल करोगे तो मेरे पास क्या होगा, सॉरी वैल्यू साइन, मेरे पास जनरल इक्वेशन के क्या थी आपके पास, वही मेरे पास कंडीशन क्या थी, ए नोट प्लस में summation n is equal to zero to infinity a n cos n x plus b n sine n x, ये कंडीशन थी आपके पास। ये बोल रहा है मेरे पास क्या होगा इस इक्वेशन में, जब माइनस पाई से पाई करोगे तो मेरे पास बाकी सारे इंटीग्रल तो क्या हो जाएंगे जीरो, सिर्फ क्या बचेगा ए नोट बचेगा यहाँ पे। जब ए नोट की वैल्यू फाइंड आउट करोगे माइनस पाई से पाई, जब इंटीग्रेशन लेके चलोगे तो सारी टर्म क्या हो जाएगी इंटीग्रेशन करने पे कैंसिल, सिर्फ मेरे पास क्या बचेगी ए नोट बचेगी। तो इंटू में क्या आ जाएगा डी एक्स, तो मेरे पास क्या होगा a naught into two pi. तो मेरे पास ए नोट की वैल्यू क्या आ जाएगी one by two pi minus pi to pi f x d x, ये ए नोट आ गया। अब हमें निकालना है ए एन, तो ए एन के केस में क्या होगा यहाँ पे, ये बोला जब हम क्या करेंगे ए एन की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो हम दोनों साइड पहले तो मल्टीप्लाई करेंगे कोस एन एक्स से, ठीक है। जब कोस एन एक्स से मल्टीप्लाई करोगे और इंटीग्रेशन क्या हो गया माइनस पाई से पाई, तो मेरे पास एक्चुअल में इक्वेशन क्या थी, यही थी ए नोट, यही आ जाएगा ना a naught cos n x plus a one, ये तो यहीं पे लिखी हुई है, मतलब ए एन लिख देते हैं, cos n x into cos m x plus b n cos into sine. Check करते cos into sine, cos into sine, ये रहा साइन इंटू कोस या फिर cos into sine, integral value क्या देगा जीरो ना, तो इसका मतलब बी एन टर्म तो इस टाइम इस टाइम क्या हो जाएगी जीरो, और यहाँ पे भी क्या आ जाएगा ए नोट। अगर मैं इसको भी देखूँ ए नोट इंटीग्रेशन करोगे कोस का इंटीग्रेशन साइन ना, साइन पाई और माइनस पाई पे वैल्यू क्या देगा जीरो, इसका मतलब ये भी वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो। तो मेरे पास सिर्फ टर्म कौन सी बचेगी, यहाँ पे आपके पास टर्म बचेगी जब माइनस इन्फिनिटी से infinity f x cos n x की मल्टीप्लाई करोगे तो सिर्फ आपके पास ये टर्म बचेगी minus pi to pi a n cos n x और कोस एम एक्स, यही होगा। तो मेरे पास ये क्या होगा कोस एन एक्स cos n x की क्या होगी वैल्यू को सबसे, जो मेरे पास वैल्यू आई थी क्या आई थी पाई बचेगी यहाँ पे, एक्चुअल में सॉल्यूशन किया था cos m x cos n x का, तो मेरे पास यहाँ पे क्या आएगी पाई, तो मेरे पास क्या आ जाएगा यहाँ पे ए नोट पाई। तो मेरे पास ए एन की वैल्यू क्या आ गई, a n is equal to one by pi minus pi to pi f x cos n x. अब हमें बी एन की वैल्यू निकालनी है, तो बी एन के लिए क्या करोगे साइन एन एक्स से मल्टीप्लाई कर दोगे, तो दोनों साइड जब साइन एन एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो ए नोट वाला और बी एन टर्म वाला पूरा कोफिशिएंट बचेगा आपका। तो मेरे पास ये क्या आ गया, मेरे पास क्या आ गई बी एन, बाकी सारी टर्म क्या हो जाएंगी जीरो, सॉरी ये मेरे पास सिर्फ बी एन ये टर्म बचेगा, बाकी सारी टर्म क्या हो जाएंगे आपके पास जीरो। तो मेरे पास बी एन किसके इक्वल आ जाएगा one by pi minus pi to pi f x sine n x के इक्वल आ जाएगी आपके पास। ये मेरे पास क्या होगी फोरियर कंडीशन, ए एन की वैल्यू निकालनी हो कहीं पे बी एन की निकालनी हो ए एन ए नोट की निकालनी हो तो डायरेक्ट ये फॉर्मूला यूज़ करोगे, ठीक है। ये मेरे पास मेथड था कि हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं कोफिशिएंट को, पहले उनकी ऑर्थोगोनलिटी कंडीशन लगाई ताकि, क्योंकि याद लगा तो साथ के साथ भी कर सकते थे बट वही था कि मेरे पास पूरा इंटीग्रल एक इक्वेशन में सोल्व करेंगे तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, तो इस वजह से हमने ऑर्थोगोनलिटी की जो कंडीशन वो लगा के उनको पहले सोल्व कर दिया, तो डायरेक्ट हमने उनकी वैल्यू को जीरो के फॉर्म में पुट कर दिया, ठीक है। तो मेरे पास ये क्या आ जाएगी बी एन की वैल्यू आ जाएगी आपके पास।